Hello traders, welcome to my YouTube channel trend line stocks. और आज मैं इस वीडियो में लेके आऊँ आप लोगों के लिए MGL, जी हाँ, यानी कि mahanagar gas limited, एक महारत्न शेयर और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है ये। बहुत ही शानदार आज इसमें अपमूव देखने को मिला है, लगभग 4 से 5% की आज तेजी रही इसमें। 18 मई 2020 को इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं Q4 के, और इसने जो अपना लो बनाया था अभी मार्च में, उसके बाद इसने उस लोअर लेवल से जो रिकवरी दिखाई है वो बहुत ही शानदार रिकवरी है। अगर आपको मैं अभी दिखाऊंगा चार्ट्स पर ले जाके, तो अगर आपने उसको नहीं देखा तो आपको भी ये लगेगा कि आपसे वो अपॉर्चुनिटी मिस हो गई है, क्योंकि one of the best gas shares के अंदर इसकी आ, गिनती की जाती है और बहुत ही अच्छे रिटर्न देने वाला ये शेयर है। कंपनी की प्रोफाइल भी बहुत अच्छी है और क्योंकि पीएसयू सेक्टर की एक कंपनी है तो भरोसा भी काफ़ी अच्छा बनता है इस स्टॉक के ऊपर। मैं कोई गलत नहीं कहूँगा, अगर आने वाले दिनों में ये स्टॉक पूरा आग का गोला बन जाए और बहुत ही शानदार अप ट्रेंड के साथ में, बहुत ही शानदार एक रिजल्ट्स के साथ में आपके सामने आए। चलिए मैं की फैक्टर्स से उसको शुरू करेंगे, उसके बाद आगे देखेंगे चार्ट्स के ऊपर क्या इसकी स्थिति है। देखिए, मार्केट कैप है कंपनी की आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी करोड़, यानी कि एक मिड कैप कंपनी है। करंट मार्केट प्राइस 11 मई अगर 2020 का आज का बताऊं तो लगभग नौ सौ रुपये के आसपास है। बावन हफ्तों का हाई है बारह सौ छियालीस रुपये अस्सी पैसे का और लो बनाया था इसने छः सौ तिरसठ रुपये नब्बे पैसे का। प्रमोटर होल्डिंग लगभग बत्तीस पॉइंट पचास परसेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है, महारत्न कंपनी है। प्रमोटर्स प्लेज प्रमोटर होल्डिंग बिल्कुल जीरो है, यहाँ पर कोई शेयर गिरवी नहीं रखा गया है। एफ I Is में देखें तो काफ़ी अच्छा इसमें रुझान है, बत्तीस परसेंट के आसपास एफ I Is ने स्टेक ले रखा है, जबकि डी I Is ने ले रखा है उनतीस परसेंट का स्टेक। अगर profit after tax last quarter की बात करूं दिसंबर की, तो रहा था एक सौ छियासी करोड़ रुपए और उससे पिछले सितंबर क्वार्टर में रहा था दो सौ सत्तर करोड़ रुपए और क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे हमें यहाँ पर गिरावट देखने को मिली थी। लेकिन अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, अगर एनुअल प्रॉफिट की अगर आपसे मैं बात करूँ अठारह उन्नीस फिस्कल ईयर की, तो रहा था लगभग पाँच सौ छियालीस करोड़ रुपए, जो कि पिछले साल सत्रह अठारह फिस्कल ईयर से काफ़ी ज़्यादा था। डिविडेंड की बात करूँगा तो बहुत ही शानदार डिविडेंड पे आउट है कंपनी का, साढ़े नौ रुपये पर शेयर के हिसाब से कंपनी ने अभी इंटरिम डिविडेंड अनाउंस किया था लगभग 26 फरवरी 2020 को, और वो भी इंटरिम था। अभी देखना होगा 18 तारीख को जो रिजल्ट आएंगे उसके अंदर फाइनल रिजल्ट, फाइनल डिविडेंड क्या होता है। रिजल्ट डेट जैसे कि मैंने आपको बताया क्यू फोर की 18 मई इसकी। अब आगे के कुछ और की फैक्टर्स पर नज़र डालते हैं। देखिए, बुक वैल्यू है दो सौ बयालीस रुपये छियासी पैसे की। डेट की बात करूं तो बिल्कुल ना के बराबर है, 50 करोड़ का डेट है, कोई खास नहीं होता है ये। पी की बात करूंगा तो 11.69 का पी है, जबकि इंडस्ट्री का पी है 25.14, यानी कि इंडस्ट्री में और कंपनीज के मुकाबले काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे आज ही आपको अवेलेबल है। Net cash and cash equivalents की बात करूंगा as per the year ending 2019 तो लगभग कंपनी के पास 26 करोड़ का कैश भी मौजूद है। पेरेंट ग्रुप की बात करूं तो एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है, ये मैंने आपको पहले बताई है। आरओई की हम यहाँ पे बात करेंगे जो है 24.32%। आरओई का मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी, यानी कि जो इक्विटीज आप लोगों के पास होती हैं, हम लोग के पास होती हैं, उसके ऊपर कंपनी ने कितना रिटर्न कमा के दिया उसको हम लोग कहते हैं आरओई। तो ये भी बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। 20 के ऊपर का अगर आरओई होता तो उसको एक बहुत अच्छा आरओई कंसिडर किया जाता है। आरओसी बताऊं तो आरओसी है 37.25%, यानी कि आरओसी का मतलब होता है return on capital employed. Capital जितनी लगाई है बिजनेस को करने में उसके ऊपर अगर रिटर्न देखा जाए तो वो है 37.25%, वो भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर देखने को मिलता है। अभी सीधे लेके चलूंगा आपको एनएसई की साइड के ऊपर, दिखाऊंगा आज कैसा कारोबार हुआ इस स्टॉक में। चलिए एनएसई पे देखते हैं कि क्या रहा था इसमें आज कारोबार। 903 रुपये पे बढ़कर ये देखिए 5% की यहाँ पे बढ़त आपको देखने को मिलेगी। इंट्रा डे में 900 रुपये पे इसकी क्लोजिंग हुई है। अगर मैं इसके 52 वीक हाई की बात करूं तो 1246 का जो हमने अभी डिस्कस किया वो 13 जनवरी इसी साल 2020 में लगा था और 52 वीक भी इसी साल मार्च में 19 मार्च को छः सौ चौंसठ रुपये पे आज छः सौ चौंसठ रुपये पे MGL ने बनाया था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस की बात करेंगे तो देखिए क्वांटिटी ट्रेडेड है दस लाख तेरह हज़ार छः सौ तिरपन, छः सौ तिहत्तर शेयर्स की। डिलीवरी क्वांटिटी है तीन लाख इकतालीस हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस शेयरों की और परसेंटेज ऑफ डिलीवरी है लगभग चौंतीस परसेंट का। देखिए वॉल्यूम के बेसिस पे अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है इस स्टॉक में, लेकिन वोलेटिलिटी बहुत यहाँ पर हाई है। 3.8% की वोलेटिलिटी थी लगभग इसमें आज, जो इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए बहुत अच्छी चीज़ मानी जाती है। चलिए मैं आगे लेके चलूँगा इसके बेसिकली एक बार हम लोग रिटर्न प्रोफाइल पे देखेंगे कैसा कैसा रिटर्न दिया है mahanagar gas limited ने। वन डे की प्रोफाइल पे देखिए 4.13% का रिटर्न यहाँ पे हमें पॉजिटिव देखने को मिला है, जबकि वन वीक में बात करूं तो लगभग 5% का नेगेटिव रिटर्न दिया है, जबकि सेंसेक्स ने दिया है 0.43% का नेगेटिव रिटर्न। वन मंथ में दिखाऊं तो 0.41% का नेगेटिव रिटर्न है, जबकि 1.34% का सेंसेक्स ने दिया है positive return. Year till date की बात करेंगे 1 जनवरी 2020 से और अभी तक का, तो लगभग माइनस सोलह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न महानगर गैस ने दिया है, जबकि सेंसेक्स ने दिया है लगभग साढ़े तेईस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न। एक साल की बताना चाहूँ तो लगभग 0.70% का दिया है महानगर ने पॉजिटिव रिटर्न, जबकि सेंसेक्स ने दिया है एक साल में माइनस सोलह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न। जी हाँ, तीन साल की मैं बात करूंगा तो तीन साल में mahanagar gas limited ने दिया है लगभग 11% का नेगेटिव रिटर्न, जबकि सेंसेक्स ने दिया है साढ़े चार परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न। जी हाँ, 10 साल की मैं बात करूंगा तो शायद 10 साल में हमें कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा क्योंकि तब कंपनी लिस्टेड नहीं थी। मैं आपको थोड़ी सी प्रोफाइल दिखाना चाहूँगा इसकी साइट पे ले जाके आपको ब्रीफ प्रोफाइल, जैसे आपको थोड़ा सा समझें। अगर आप पहली बार MGL के बारे में सुन रहे हैं तो Mahanagar gas limited basically India की नेचुरल गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में से एक है जो 1995 में इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये महानगर कंपनी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। बिजनेसेस की बात करूं तो देखिए डोमेस्टिक पीएनजी भी ये सप्लाई करते हैं, कमर्शियल पीएनजी जो फैक्ट्रीज में एंड और व्हीकल्स में यूज़ होती है वो भी ये प्रोवाइड कराते हैं, सीएनजी भी प्रोवाइड कराते हैं, इंडस्ट्रियल पीएनजी भी प्रोवाइड कराते हैं। तो इस टाइप से इनका काफ़ी डाइवर्सिफाइड Gas Sector में ही, Gas Sector के अंदर ही इनका बिजनेस है। तो ये बात बहुत अच्छी है कि इनका बिजनेस काफ़ी अच्छा है और एक हेल्दी बिजनेस इनका है जिसकी वजह से लगातार कांस्टेंट अच्छा डिविडेंड देती है कंपनी आ रही है अपने शेयर होल्डर्स को। तो इस तरीके से मैं समझता हूँ कि इस स्टॉक के अंदर अगर हम कोई पोजीशन बनाएं तो वो आगे आने वाले टाइम के लिए काफ़ी अच्छी रह सकती है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि आज के टाइम में जो इसके अंदर मूवमेंट दिखाई दे रहा है इस स्टॉक में, वो इंट्राडे और स्विंग ट्रेडर्स के लिए काफ़ी फेवरेबल कंडीशन अभी हमें यहाँ पर दिखाई देती हैं। चलिए सीधे लेके चलूँगा इसके चार्ट के ऊपर, चार्ट पे डिस्कशन करेंगे। ये देखिए यहाँ मैं लेके आऊँ आपको एनएससी के चार्ट के ऊपर nifty50 में mahanagar gas limited का वन डे की सेटिंग में मैंने चार्ट लगाया है। एक्सपोनेंशियल मूविंग की बात करूंगा, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस हमने यहाँ लगा रखे हैं, नौ, नौ दिन का, तेरह दिन का, इक्कीस दिन का, पचास दिन, सौ दिन और दो सौ दिन का यहाँ पे हमने डेमा लगा रखा है। देखिए मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूँगा वो लेवल जहाँ पर इसने काफ़ी नीचे के लेवल हमें देखने को मिले थे, वो मार्च की बात मैं अगर आपसे करूँ तो लगभग उन्नीस मार्च के बाद में देखिए हमने इसके अंदर एक आ, लोअर अपने पॉइंट से काफ़ी अच्छी रिकवरी होती हुई देखी हमने। इसके लोअर लेवल से इसने काफ़ी अच्छी रिकवरी यहाँ बनाई थी, दिखाई थी। और क्योंकि सबसे बड़ी बात है कंजम्पशन बेस्ड इनके प्रोडक्ट्स हैं, जितना कंजम्पशन मार्केट में बढ़ता है उतना ज़्यादा इनको प्रॉफिटेबिलिटी इनकी शीट्स पर चमकती है, तो वो आ, उसका इफेक्ट हमें यहाँ पे आता हुआ दिखाई दिया था। काफ़ी अच्छा इन्होंने एक अप ट्रेंड की डायरेक्शन हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। लेकिन फिर कुछ टाइम से जब से कोरोना हावी हुआ है मार्केट के ऊपर, इसने कंसोलिडेशन का मोड यहाँ पर हमें दिखाया था। लेकिन आज की अगर मैं बात करूं तो आज इसने एक बहुत अच्छा यहाँ पे मूवमेंट हमें दिखाया और ये जो ग्रीन कैंडल यहाँ फॉर्म हुई है, हालांकि इसने क्लोजिंग नहीं दी है अपने नौ दिन के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के भी ऊपर, ये उसके नीचे ही क्लोज हुई है, लेकिन फिर भी यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी हमें इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए दिखाई देती हुई नजर आ रही है, क्योंकि वॉलेटिलिटी काफ़ी हाई इसमें रही है, थ्री पॉइंट एट परसेंट के आसपास की इसमें वॉलेटिलिटी परसेंटेज आज की रही थी। अगर देखिए आरएसआई की मैं बात करना चाहूँगा तो आरएसआई का आज का जो इसमें कंडीशन वो बता रहा है वो है लगभग अड़तालीस की, लेकिन अगर आप इसकी डायरेक्शन देखें तो वो प्रोजेक्टेड टुवर्ड्स अपवर्ड डायरेक्शन है, जो कि हमें ये दर्शा रहा है कि इस स्टॉक में एक मोमेंटम यहाँ पर आता हुआ नजर आ रहा है। अगर ये मोमेंटम कायम रहता है तो यानी कि इस प्राइस के ऊपर हमें काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी और मार्केट इस प्राइस को सपोर्ट करता हुआ दिखाई देगा। और इस, इसका मतलब ये है कि इस प्राइस से यहाँ से इसमें हम एक अपवर्ड मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हम कोई भी चीज़ देखिए एक्सपेक्ट ही करते हैं मार्केट के अंदर, कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं होती मार्केट में और फाइनल नहीं होती।
मार्केट चलता है अपने हिसाब से और कभी भी किसी भी टेक्निकल एनालिसिस को या किसी भी फंडामेंटल एनालिसिस को फेल कर सकता है। मार्केट अपने तरीके से चलता है, अनप्रिडिक्टेबल होता है, लेकिन टेक्निकल बेसिस के आधार पर और हिस्टोरिकल डेटा जो हमारे पास में होता है उसके आधार पर कुछ प्रिडिक्ट करने की कोशिश हम लोग करते हैं। तो मैं यहाँ पे आपसे कहना चाहूँगा, देखिए इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए काफ़ी अच्छा मौका मुझे यहाँ पे दिखाई देता है और स्विंग ट्रेडर्स के लिए भी मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर वो अपने इस 9, 13 और 21 दिन की मूविंग एवरेज को अगर वो पार करके क्लोजिंग दिखा देते हैं आने वाले कुछ दिनों के सेशन में, तो यहाँ पर एक स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी भी हम देखने को मिल सकती है। पोजिशनल ट्रेड की बात करूँ तो यानी कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए मैं यहाँ पे यही चीज़ कहना चाहूँगा कि अभी हमें थोड़ा सा रुकना चाहिए और इसके लोअर लेवल्स जो थे, यानी कि ये आ, मार्च में जो इसने लोअर लेवल्स हमें दिखाए थे उसके आसपास हमें यहाँ पर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए सोचना चाहिए। तो बेसिकली ये जो एक पूरा एनालिसिस था इसके आधार पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर स्टॉक के अंदर वैलेटिलिटी ज़्यादा अच्छी रहती है तो हम ट्रेडर्स को एक अपॉर्चुनिटी पैसा कमाने की यहाँ पर दिखाई दे सकती है। तो ये वीडियो था मेरा mahanagar gas limited पे, MGL पे, जो मुझे लगा कि आपके सामने शेयर करना चाहिए, जो मैंने स्टडी करी इसमें आज। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बराबर में दिया बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें, जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाएँ। मिलूंगा आपसे एक नए वीडियो में एक नए स्टॉक एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।